दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहां क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना ना भूलें जिससे के आप हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन पा सकें भूत प्रेत और आत्माओं जैसी चीजों का नाम सुनते ही हमारे मन में एक डर्सा पैदा हो जाता है कि यह चीज़ें हमें नुक्सान पहुँचा सकती हैं लेकिन क्या वाकई ने ऐसा हो सकता है या फिर ये चीजें किसी ना किसी माथियम से हमें कुछ पताना चाहती हो दरसल आज से तीन साल पहले जब मैं और मेरी मंगेतर रुबीना दारजिलिंग घूमने गए थे तब ये घटना हमारे साथ खड़ी थी ये घटना हमारे लिए जितनी रॉंग्टे खड़े कर देने वाली थी उससे कहीं ज्यादा दुख ताइक और दिल को चूने वाली थी मैं और रुबीना एक ही आफिस में काम करते थे धीरे धीरे हमारी दोस्ती हुई और ना जाने ये दोस्ती का प्यार में बदल गई जल्द ही हम दोनों ने दारजिलिंग घूमने का प्लैन बनाया राग भर ट्राइव करने के बाद हम दारजिलिंग के एक हिल स्टेशन पर पहुँचे नदी के किनारे हमें सस्ते दाम पर एक शांदार कौटेश मिल गया अगली सुबा हम बाहर गूमने के लिए तैयार हो रहे थे कि मुझे बगल वाले रूम से किसी के गाना गाने की आवाज आई मैंने बाहर जाकर देखा कि लौबी के आखरे हिस्से की खिड़की पर एक लड़की अपना सिर्ट टिकाए गाना गा रही है वो लड़की बेहत गोरी और गुंगराले बालों वाली थी वो मुझे देखकर मस्कुराने लगी और बगले में मैं भी उसे देखकर मस्कुराने लगा खर, भूग से हमारा बुरा हाल हो रहा था जब हमने लौबी के केरटेकर शंबू से खाने के लिए पूचा तो उसने कहा किया केवल नाश्टा और चाए कौफी ही मिलती है पीखे एक किचन है जहां आप अपना खाना बना सकते हैं हम पास के ढाबे से जब खाना खाने गए तो वहां के मालिक में हमसे हमारे ठिकाने के बारे में पूछा इस लॉबी के बारे में सुनते ही वो और आसपास के लोग हमें शक की निगाहों से देखने लगे और आपस में तरह तरह की बातें करने लगे लेकिन हमने ज्यादा ध्यान नहीं दिया और तुरण पास की जगाहों पर घुमने के लिए निकल गए रात को ठक कर जब हम वापस आए तो हमें बगल वाले कमरे से दुबारा किसी के रोने की आवाजें आई मुझे लगा कि शायद ये वही लड़की होगी जिससे मैं सुबह मिला था अगले दिन हमारा वाटरफॉल को देखने का प्लैन था लेकिन शंबू ने हमें चेतावनी दी थी कि हम वाटरफॉल की चोड़ी पर ना जाएं क्योंकि वहाँ पर लोगों के फिसलने से कई मौते हुई है खैर तीन किलोमेटर की ट्रैकिंग के बाद हम वाटरफॉल पहुँच गए वहाँ का शांदार नजारा देखकर हमारी खुशी का मानो कोई ठिकाना ही नहीं था हमने मिलकर धेर सारी फोटोस खीजी कि तभी अचानक वही गुंगराले बालों वाली लड़की जिसे हम कौटेज में मिले थे हमें वहाँ आकर मिली मैंने रुबीना से उसका परीचाए करवाया उस लड़की ने अपना नाम सारा बताया और कहा कि वो एक एंगलो इंडियन लड़की है देखते ही देखते रुबीना और सारा में गहरी दोस्ती हो गई हमजारों ने मिलकर कई फोटोस खीजी कुछ तेर बाद हमने देखा कि सारा तेज कदमों से वाटर फॉल की चोटी की तरफ जा रही है बरहाल यहां आना मेरी सिंदगी का सबसे हसीन पल था लेकिन आगे क्या होने वाला था इसकी हमें बनक तक नहीं थी रात को हमने शम्बू के साथ मिलकर खाने का इंतिजाम किया शम्बू नशे की हालत में कहने लगा साहिब हमें भी अपने साथ दिल्ली ले चलो वहाँ कोई काम धंदा कर लेंगे यह जगा भूता है यहां बहुत सी मौते हुई है पिछले कई महीनों से आप ही यहां पर अकेले गेस्ट हो यह सुनकर पहली बार तो हम चौक गए लेकिन बाद में हमने सोचा कि शायद यह नशे में कुछ भी बोले जा रहा है इसलिए हमने उसकी बातों पर कोई ध्यान नहीं दिया खाने के बाद मैं गहरी मीम में सो गया और सुबा देखा कि रुबीना उस बगल वाले कमरे में पसीने से भीगी हुई बेहोश बड़ी है और वो कमरा बिलकुल खाली पड़ा था मानो जैसे बरसों से वहां कोई आया ही नहो मैंने तुरंट रुबीना को जगाया और होश में आने पर उसने जो मुझे पताया उससे मेरे पैरों तले जमीन निकल गई रुबीना ने जो मुझे पताया वो कुछ इस प्रकार था रात को करीम तीन बचे उसका दम घुटने लगा तो उसने देखा कि सारा उसके उपर बैठी हुई है जैसे ही रुबीना हड़ बढ़ा कर उठी तो सारा उसका हाथ पकड़ कर उसे अपने कमरे में ले गई अब उस पगल वाले कमरे का हुलिया एक तम बदला हुआ था धुंदली सी रोशनी और कोने में एक अदेड उमर का अंग्रेस आदमी आखे बन करके वाइलन बजा रहा था रुबीना को ऐसा लग रहा था कि जैसे उसके सामने कोई फिल्म चल रही हो सारा उस आदमी का हाथ पकड़ कर बोली अलबर्ट प्लीस डॉंट को डॉंट लीव मी लेकिन उस आदमी पर सारा की बात का कोई असर नहीं हुआ और वे उटकर बाहर की तरफ जाने लगा लेकिन तब ही अचानक सारा के हाथ में पता नहीं कहां से गन आ गई और उसने उस आदमी पर गोली चला दी जिसके बाद रुबीना बेहोश हो गई ये सब सुनकर हम जैसे दैसे वहां से निकल पड़े वो ढबा जहां से हमने पहले दिन नाश्टा किया था उसके मालिक को हमने सब कुछ बताया वो आदमी बोला साहिब हम आपको पहले भी बताने वाले थे लेकिन शेहर के लोग कौन सा हमारी बातों का विश्वास करते है ये कौटेज भूता है यहां पर कई मौते हुई है ये उस जमाने की बात है जब अंग्रेज भारत छोड़कर जा रहे थे ये कौटेज अंग्रेज अफसर अलबर्ट केट का हुआ करता था उसे यहां सारा नाम की एक एंगलो इंडियन लड़की से प्यार हो गया लेकिन जब अंग्रेज भारत छोड़कर जाने लगे तो सारा ने पूरी कोशिश की कि अलबर्ट उसे छोड़कर ना जाए लेकिन अलबर्ट उसकी बात क्यों मानता उसके बीवी बच्चे तो इंगलेंड में थे और जिसे सारा प्यार समझती थी वो प्यार नहीं बलके एक दोका था इसलिए उसने अलबर्ट को गोली मारी और बाद में वाटर फॉल की चोड़ी से कूट कर आत्मा हत्या कर ली तब से लेकर आज तक उसकी आत्मा यहां पर भटकती है इसी कारण दस साल पहले यहां शम्बू नाम के केर टेकर ने भी परिशान होकर छट से कूट कर आत्मा हत्या कर ली उस आदमी की ये बातें सुनकर हमारे रॉंग्टे खड़े हो गए और साथ ही साथ हमारी आँखों में आंसू आ गए तब ही मुझे खया आया कि क्यों ना हम उन फोटोस को एक बार दुबारा चक करें जो हमने उस दिन सारा के साथ वाटर फॉल पर खीजी थी और जो हमने देखा उस से हमारे पैरों तले समीन निकल गई उन में से एक भी तस्वीर में सारा मौजूद नहीं थी बापसी के दोरान मेरे मन में अजीब और खरीब सवाल आने लगे कि आखिर सारा ने हमें ही क्यों चुना शायद वो हमें कुछ कहना चाहती थी दोस्तों आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर मुझे फॉलो कर सकते हैं जहां पर आप मुझे परसनली मैसिज भी कर सकते हैं आप अपने विचात हमें कॉमेंट्स के माधियम से जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें हम जल्दी आप से अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे तब तक के लिए इजास्त दीजिए